अगर आपका भी पेपर 22 फरवरी को हिंदी का है तो आज की इस वीडियो में आपके आठ मोस्ट इंपॉर्टेंट गद्यांश लेकर आ चुका हूँ। केवल इन्हीं गद्यांश को तैयार करके चले जाना, पूरे किताब के आठ महत्वपूर्ण गद्यांश लेकर आ चुका हूँ और विथ सोल्यूशन के साथ बताने वाला हूँ। आज की इस वीडियो में केवल इन्हीं गद्यांश को तैयार करके चले जाओगे तो बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि यही गद्यांश आपके पूछे जाएँगे। देख सकते हैं जो हर साल गद्यांश रिपीट किए जाते हैं उन्हीं को सेलेक्ट करके लाया हूँ और इनका फ्री पीडीएफ भी देने वाला हूँ। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लेना और इससे बाहर एक भी गद्यांश आपके बोर्ड एग्जाम में नहीं पूछे जाएँगे। केवल इन आठ को तैयार कर लोगे तो आपका छह नंबर बिल्कुल आराम तरीके से फिक्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, बड़ी ही आसान तरीके से आपको याद कराऊंगा, बिल्कुल ट्रिक के साथ याद कराऊंगा। शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना। ये छह नंबर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये शुरुआत के छह नंबर होते हैं, यही शुरुआत के छह नंबर आपके एग्जामिनर पर अलग इंप्रेशन बनाते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देख लेना और अपना छह नंबर फिक्स कर लेना। और वीडियो के बीच में बताऊंगा कि इसका पीडीएफ कहां मिलेगा आपको, उसका पीडीएफ, इसका सारी चीजों का पीडीएफ आपको दे दूंगा, अच्छे से आप तैयार कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपका जो गद्यांश दिया गया है वो मित्रता पाठ से गद्यांश ये लिया गया है। देखिए क्या करा है, यहाँ पर अंडरलाइन किया गया कि विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषधि है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे आत्म उत्तम संकल्पों से दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पृष्ठ करेंगे। हम जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब वे हमें सचेत करेंगे और जब हम हतोत्साहित होंगे तो हमें उत्साहित करेंगे। देखिए कितने बार पूछा गया है, 2013, 16, 17, 18, 20, 22, 23, यानी कि हर एक साल ये पूछा जाता है, हर एक साल पूछा जाता है और सातों सेट में ये पूछा जाता है। तो देखिए इसका कैसे संदर्भ लिखना है। सबसे पहले इनमें इसमें तीन क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। जब भी आप गद्यांश सॉल्व करने जाएंगे तो उसमें तीन क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए, उसके बाद करे, कहेगा कि रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, उसके बाद तीसरा नंबर में एक गद्यांश पर ही रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछ दिया जाएगा। जैसे इसमें पूछा गया कि लेखक ने अच्छे मित्र की क्या क्या कर्तव्य बताए हैं। तो देखिए कैसे इसको अच्छे तरीके से अच्छे तरीके से लिखना है, अच्छे से सारी चीजें आपको याद भी कराऊंगा, याद करने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी आपको, बस वीडियो देखते ही देखते याद हो जाएगा। देखिए कैसे याद होगा। सबसे पहले सबसे पहले देखिए, सबसे पहले हम संदर्भ कैसे लिखेंगे। संदर्भ ऐसे लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश, यानी कि ये जो ऊपर गद्यांश दिया गया है ये गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के, हिंदी को ब्लैक पेन से लिखेंगे, हिंदी के मित्रता पाठ से अवतरित है, इसके लेखक आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, उसके बाद लेखक का नाम लिख देंगे, ठीक है ना, अच्छे तरीके से। ये आपका हो गया संदर्भ। उसके बाद संदर्भ के बाद नीचे हम क्या लिखते हैं, रेखांकित अंश की व्याख्या, क्योंकि यहाँ पर पूछा जाता है तो रेखांकित अंश की व्याख्या में हम क्या लिखेंगे, लिखेंगे देखिए इसका व्याख्या क्या लिखेंगे कि शुक्ल जी कहते हैं कि जिस प्रकार औषधि आपके शरीर को अनेक रोगों से बचाकर जीवन को स्वस्थ बना देती है, यानी कि आपको स्वस्थ बना देती है, ठीक उसी प्रकार उसी प्रकार विश्वसनीय मित्र अनेक बुराइयों से बचाकर हमारे जीवन को उत्तम तथा सुंदर बनाता है, ठीक। उसके बाद जब भी हम गलत रास्ते पर जाएं तो हमें समझाए, और जब भी हम निराश हो तो वह आशा का संचार कर हमें उत्साहित करें। ये सच्चे मित्र की आपको बता देना है व्याख्या में अच्छे तरीके से, ठीक है ना। उसके बाद देखिए, उसके बाद आपसे एक प्रश्न पूछा गया था, लेखक ने अच्छे मित्र की क्या क्या कर्तव्य बताए, तो इसमें लिखेंगे कि लेखक ने अच्छे मित्र का यह कर्तव्य बताया है कि वे हमें उत्तम कार्यों और से प्रवृत्त करें, मन के अच्छे विचारों में उत्पन्न करेंगे, मन में अच्छे विचार उत्पन्न करें और बुराइयों और गलतियों से हमें बचाए। ये अच्छे मित्र का कर्तव्य होगा। तो ये एक आपका गद्यांश कंप्लीट हो गया। अच्छे से अभी सारे गद्यांश बताऊंगा, बस वीडियो को लास्ट तक देखना, और इसका पीडीएफ भी बताऊंगा कहाँ मिलेगा, बस लास्ट तक देखना वीडियो को। दूसरा नंबर करा है कि कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, यह केवल नीति और सद्बुद्धि का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी हो तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी, जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी, और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाले बाहु के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नत की ओर बढ़ाती जाएगी, ठीक है ना। ये आपका इस तरीके से गद्यांश दिया जाएगा। देखिए कितने साल पूछा है, 2013, 15, 17, 18, 19, 22, 23, हर एक साल ये भी पूछता है सातों सेट में, तो इसको भी आपको तैयार कर लेना। देखिए इसका कैसे लिखना है, सबसे पहले संदर्भ पूछा जाएगा, उसके बाद रेखांकित अंश की व्याख्या पूछी जाएगी, और उसके बाद कहा जाएगा कि कुसंग का क्या प्रभाव पड़ता है। दो दो नंबर के तीन दो रहेंगे, ठीक। तो आपको कैसे लिखना है इसका संदर्भ आपको बता ही दिया। संदर्भ इससे पहले इसका जो बताया था सेम वही संदर्भ होगा, क्योंकि यही ये भी मित्रता पाठ से लिया गया है, ठीक है ना। तो आइए अब बिना देर किए हम रेखांकित अंश की व्याख्या देखते हैं। तो व्याख्या में हम क्या लिखेंगे, लिखेंगे कि शुक्ल जी कहते हैं कि बुरी संगति घातक बुखार के समान हानिकारक होती है, ठीक है ना। बुरी संगति जो होती है वो घातक बुखार के जैसे हानिकारक होती है। जिस प्रकार कोई व्यक्ति यदि भयानक ज्वर से यानी कि बुखार से ग्रसित हो जाए तो वह ज्वर उसके शरीर और स्वास्थ्य को नष्ट कर देता है तथा कभी-कभी प्राण भी ले लेता है, ठीक है ना। कभी-कभी प्राण भी यहाँ पर देखेंगे तो ले लेता है। उसी प्रकार बुरी संगति हमारे नैतिकता, सदाचार तथा मन बुद्धि को नष्ट कर देती है। कुसंगति किसी युवा पुरुष की सारी प्रगति रोक देती है, ठीक है ना। ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार पैरों में बंधा हुआ भारी पत्थर व्यक्ति को आगे नहीं बढ़ने देता, उसी प्रकार उसकी प्रगति रोक देती है, ठीक है ना, आगे बढ़ने नहीं देता। उसके बाद देखिए, बुरी संगति मनुष्य को प्रतिदिन पतन के मार्ग पर अग्रसर करती है, वहीं संगति अच्छी हो तो वह प्रतिदिन उन्नत की ओर ले जाती है। यानी कि बुरी संगति होगी तो वो दिन प्रतिदिन व्यक्ति का पतन ही करेगी, उसको आगे नहीं ले जाएगी। वहीं पर संगति यदि अच्छी होगी तो दिन प्रतिदिन उसको आगे बढ़ाते जाएगी, ठीक है ना। चलिए चलिए उसके बाद यहाँ पर देखिए एक और यहाँ पर गद्यांश से क्या है कि ये देखिए पढ़िए अच्छे से, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और 2023 में ये पूछा गया था, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर 2015, 16, 18, 20, 22, 23 हर एक साल पूछ रहा है। क्या कर रहा है कि अश्वारोही पास आया, ममता ने रुक रुक कर कहा मैं नहीं जानती कि वह शहंशाह था या मुगल बादशाह, ठीक है ना।
वह मैं नहीं जानती कि वह शहंशाह था या साधारण मुगल, पर एक दिन इसी झोपड़ी के नीचे रहा। मैंने सुना था कि वह मेरे घर बनवाने की आज्ञा दे चुका था। मैं आजीवन अपनी झोपड़ी के खोदे जाने के डर से भयभीत रही। भगवान ने सुन लिया, मैं इसे छोड़ जाती हूँ, तुम इसका मकान बनाओ अथवा महल, मैं अपने चिर विश्राम गृह में जाती हूँ। तो देखिए, ये आपका गद्यांश दिया गया है। तो इसमें देखिए, इसमें जो अंडरलाइन किया गया है, इसी का आपको व्याख्या देना होता है। तो सबसे पहले इसमें पूछा जाता है कि प्रस्तुत अवतरण का संदर्भ लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। उसके बाद पूछा जाता है ममता आजीवन क्यों भयभीत रही, ठीक है ना। तो देखिए संदर्भ कैसे लिखेंगे, संदर्भ आपको बताना है कि संदर्भ में केवल ये लिखना है कि प्रस्तुत, ये जो आपका ऊपर दिया गया है प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के ममता नामक पाठ से लिया गया है और इसके लेखक कौन है, श्री जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो बस ऐसे ही आपको लिख देना है संदर्भ, ठीक है ना। उसके बाद आपको व्याख्या क्या करना है, व्याख्या में देखिए कैसे करना है। व्याख्या करना है कि श्री जयशंकर प्रसाद जी कहते हैं कि ममता ने अश्वारोही को बुलाकर उससे कहा कि उस व्यक्ति ने मेरे घर का नव निर्माण कराने का आदेश अपने एक अधीनस्थ को दे दिया था, ठीक है ना। मैं अपनी पूरी जिंदगी इस भय से भयभीत रही कि कहीं मैं इस मामूली से घर से बेघर ना हो जाऊं, ठीक है ना। उसके बाद लेकिन ईश्वर ने मेरी प्रार्थना सुन ली और मुझे जीवित रहते बेघर होने से बचा लिया। उसके बाद यहाँ पर आज मैं घर को छोड़कर जा रही हूँ, अर्थात अब मेरे जीवन का अंत समय निकट आ गया है, ठीक है ना। अब तुम यहाँ मकान बनाओ अथवा महल, मुझे कोई चिंता नहीं, क्योंकि अब मैं उस घर में जा रही हूँ जहाँ मुझे अनंत काल तक विश्राम प्राप्त होगा। इस तरीके से ही आपको व्याख्या लिख देना है बेहतरीन तरीके से, ठीक। चलिए ये आपका व्याख्या होगा। उसके बाद यहाँ पर करें कि ममता आजीवन क्यों भयभीत रही, ममता आजीवन अपने झोपड़ी के खोदे जाने के डर से भयभीत रही, तो इसको आप लिख दोगे, आपका ये नंबर मिल जाएगा, ठीक। चलिए अच्छे तरीके से उसके बाद एक और गद्यांश पांचवा नंबर है, क्या है पांचवा नंबर गद्यांश, कह रहा है कि इन विभिन्नताओं को देखकर अगर अपरिचित आदमी घबरा कर कह उठे कि यह एक देश नहीं अनेक देशों का समूह है, यह एक जाति नहीं अनेक जातियों का समूह है, तो इससे आश्चर्य की बात नहीं, क्योंकि ऊपर से देखने वाले को जो गहराई नहीं जानता, गहराई नहीं जानता, विभिन्नता ही देखने को आएगी, ठीक है ना। तो ये देखिए 2014, 17, 18, 20, 22, 23, ये भारतीय संस्कृति पाठ से लिया गया, हर एक साल पूछता है उस चैप्टर से। यहाँ पर कहता है कि प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। उसके बाद एक आपसे प्रश्न पूछा जाएगा कि भारत की बोलियों और संप्रदायों में क्या संबंध है, बताइए। तो देखिए इसका कैसे लिखेंगे संदर्भ, संदर्भ इसका लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के भारतीय संस्कृति पाठ से लिया गया है और इसके लेखक डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हैं। ये आपका संदर्भ हो गया। उसके बाद इसकी व्याख्या कैसे करेंगे, रेखांकित अंश की व्याख्या में लिखेंगे कि लेखक कहते हैं कि भारत भूमि की विभिन्नता देखकर हम दूसरे देशों के वासी घबरा जाते हैं और कह उठते हैं कि भारत तो एक देश है, देश है नहीं है, देश ही नहीं है, ठीक है ना, अपितु यह तो अनेक देशों का समूह है, ठीक है ना। यहाँ के निवासी एक भी किसी जाति के नहीं है, अपितु भिन्न भिन्न जाति के हैं। दूसरे देशवासियों को इस प्रकार की बात की में आश्चर्य करने योग्य कुछ भी नहीं है, क्योंकि इस देश के ऊपर, देश को ऊपर से ही ऊपर ही ऊपर अर्थात सतह से सतही दृष्टि से देखते हैं, इस प्रकार की गहराई, इस प्रकार की गहराई में नहीं उतरते, निश्चित ही ऐसे लोग को विभिन्नता अर्थात अनेकता ही नजर आती है, नजर आएगी, ठीक है ना। तो ये आपका हो गया इसका, ठीक। चलिए उसके बाद देखते हैं कौन सा, उसके बाद छह नंबर यहाँ पर करा है कि यह एक नैतिक और आध्यात्मिक स्रोत है जो अनंत काल से प्रत्यक्ष तथा अप्रत्यक्ष रूप में संपूर्ण देश में बहता रहा और कभी कभी मूर्त रूप होकर हमारे सामने आ रहा है, ठीक है ना। दो हजार पंद्रह, सत्रह, बीस, बाईस, तेईस। यहाँ पर देखिए इसमें करा है कि प्रस्तुत गद्यांश का संदर्भ लिखिए, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। उसके बाद एक प्रश्न पूछा जाए कि हमें अमरत्व की याद दिलाकर किसने हमारे मृत प्राय शरीर में प्राण फूंक दिए। तो यहाँ पर देखिए कैसे इसकी संदर्भ लिखेंगे, इसका संदर्भ सेम वही वाला होगा, ये भी भारतीय संस्कृति पाठ से लिया गया तो सेम उसी तरीके से इसका संदर्भ हो जाएगा। उसके बाद व्याख्या ये देख लेते हैं, तो व्याख्या में लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश में लेखक यह बता रहा है कि हम बड़े ही भाग्यवान हैं कि इस, इसी प्रकार के एक स्थूल रूप को यानी कि महात्मा गांधी के रूप में हमने अपने बीच चलते फिरते और हंसते रोते देखा है। इसी मूर्ति ने परतंत्रता तथा परिणाम स्वरूप सूखी सूख चुकी हमारी हड्डियों में अमृत तत्व की स्मृति दिलाकर नई मज्जा प्रदान की है, मज्जा यानी कि खून प्रदान किया है, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर तीन नंबर में यहाँ पर प्रश्न पूछा जाता है तो उसका क्या आंसर देंगे कि हमें अमरत्व का ज्ञान दिलाकर महात्मा गांधी ने हमारे मृत प्राय शरीर में प्राण फूके, ठीक है ना। चलिए यहाँ पर सातवां नंबर ये क्या करा है, गद्यांश की हमारी संस्कृति का मूल आधार इसी अहिंसा तत्व पर स्थापित कर रहा है। जहां जहां हमारे नैतिक सिद्धांतों का वर्णन है अहिंसा को ही उसमें मुख्य स्थान दिया गया है। अहिंसा का दूसरा नाम, दूसरा नाम या रूप त्याग है और हिंसा का दूसरा नाम या रूप स्वार्थ है, ठीक है ना। जो प्रायः भोग के रूप में, भोग के रूप में यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हमारे सामने आता है, पर हमारी सभ्यता तो भोग, भोग भी त्याग से ही निकाला है और भोग भी त्याग से ही पाया है, त्याग में ही पाया है। 2015, 17, 20, 22, 23 हर एक साल ये भी आता है, तो इसको भी तैयार कर लीजिए। देखिए इसका संदर्भ लिखना है, इसका व्याख्या लिखना है। उसके बाद हमारे नैतिक सिद्धांतों में किस चीज़ की प्रमुख स्थान दिया गया है, उसका दूसरा रूप क्या है, ठीक है ना। तो देखिए संदर्भ इसका आप अच्छे से लिख दीजिएगा, क्योंकि वही वाले चैप्टर से लिया गया, किस चैप्टर से, भारतीय संस्कृति से ही लिया गया है, क्योंकि इसमें बार बार संस्कृति का जिक्र हो रहा है तो भारतीय संस्कृति से ही लिया गया, तो सेम उसी प्रकार जैसे मैंने बताया पहले वाले का संदर्भ और उसी तरीके से आपको लिख देना, ठीक है ना। उसके बाद व्याख्या में क्या लिखना है कि प्रस्तुत गद्यांश में लेखक ने बताया है कि भारतीय संस्कृति में अहिंसा की अवधारणा का विशेष महत्व है। संस्कृति में नैतिक मान्यताओं का विशेष महत्व होता है। भारतीय संस्कृति में स्वीकृत अधिकांश नैतिक मान्यताएं भी अहिंसा के तत्व पर ही आधारित है। अहिंसा का दूसरा नाम त्याग है। इसी प्रकार हिंसा का दूसरा नाम स्वार्थ है। हिंसा का रूप पदार्थों के भोग के रूप में हमारे सामने आता है। मनुष्य स्वार्थ के कारण जब पदार्थों का अकेला ही उपभोग करता है तभी हिंसा का जन्म होता है।
जब तक हम किसी वस्तु का त्याग नहीं करेंगे तब तक दूसरा भोग नहीं कर सकता। इस प्रकार त्याग से ही भोग की प्राप्ति होती है, ठीक। उसके बाद आपसे प्रश्न पूछा जा रहा था, ये प्रश्न, तो इसका उत्तर कैसे लिखेंगे कि हमारे नैतिक सिद्धांतों में अहिंसा की प्रमुख स्थान दिया गया है, इसका दूसरा रूप त्याग है। यही पूछ रहा था कि उसका दूसरा रूप क्या है, तो इसका दूसरा रूप त्याग है, ठीक। चलिए चलिए उसके बाद एक और यहाँ पर देख लेते हैं, यही आपका अंतिम है। इसके बाद एक और है, उसके बाद एक और है, छोटा सा ही है, तो इसको भी बता दूंगा अच्छे तरीके से, इसको देख लीजिएगा आठवां नंबर कि आज विज्ञान मनुष्यों के हाथों में अद्भुत और अतुल शक्ति दे रहा है, उस, उसका उपयोग कर व्यक्ति समूह को गिराने, व्यक्ति और समूह को गिराने में होता ही रहेगा। इसलिए हमें यह भावना को जागृत रखना है और उसे जागृत रखने के लिए कुछ ऐसे साधनों का भी हाथ हाथ में रखना होगा जो इस हिंसात्मक त्याग भावना को प्रोत्साहित करे। इसका संदर्भ लिखना है, व्याख्या करना है, उसके बाद प्रस्तुत गद्यांश में लेखक ने क्या झुकाव दिया है, इससे क्या सहमत है बताना है। तो देखिए संदर्भ जो है उससे उसी तरीके से भारतीय संस्कृति वाला चैप्टर जो मैंने बताया उसी तरीके से आपको लिख देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर लिखा है कि प्रस्तुत गद्य अंश में लेखक यह कह रहा है कि वर्तमान युग विज्ञान की उन्नति का युग है। विज्ञान की उन्नति में मनुष्य की असीमित शक्ति प्राप्त हो गई है, किंतु विज्ञान ने प्राप्त शक्ति का सही उपयोग नहीं हो रहा है। इस शक्ति को उपयोग कर व्यक्ति समूह या समूह के उत्थान के लिए दूसरे व्यक्ति को या समूह को गिराने में कर रहा है। लेखक कहना है कि, कि समाज या राष्ट्र में ऐसी भावना उत्पन्न होनी चाहिए होनी चाहिए जिसे विज्ञान की शक्ति और दुरुपयोग को रोकने के लिए हिंसात्मक त्याग का भावना को बढ़ाया दिया जा सके, बढ़ावा दिया जा सके, ठीक है ना। उसके बाद ये लास्ट चैप्टर अजंता पाठ से लिया गया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए तीन नंबर में ये पूछा गया था प्रस्तुत गद्यांश में लेखक के क्या झुकाव दिया, इसके क्या आप समझ सहमत हैं। तो प्रस्तुत गद्यांश में लेखक ने विज्ञान के सहारक नीति को नियंत्रित करने के लिए झुकाव दिया तथा इसे नियंत्रित करने के लिए अहिंसा के परिपूर्ण त्याग की भावना को आवश्यक बताया है और मैं इस लेखक के कथन से शत प्रतिशत सहमत हूँ। उसके बाद नौ नंबर में ये लास्ट है, लास्ट इसी को तैयार कर लेना, इसको भी अच्छे तरीके से कि पहले पहाड़ काट कर उसे खोखला कर दिया, फिर उसमें सुंदर भवन बना दिए गए जहाँ खंभे वो बड़ी मूर्ति विहंस विहंस उठी, भीतर की समूची दीवारें और छत रगड़ कर चिकनी कर ली गई और तब उनको जमीन पर चित्र की एक दुनिया ही बसा दी गई। 2017, 18, 19, 22, 23। देखिए संदर्भ बताना है, व्याख्या बताना है। उसके बाद एक प्रश्न पूछा गया कि पहाड़ों को काटकर जीवंत कैसे बनाया गया, तो देखिए इसमें संदर्भ में लिखेंगे कि अजंता पहाड़ से लिया गया तो लिख ही सकते हो, और भगवती चरण उपाध्याय इसके लेखक है तो आप संदर्भ बनाकर लिख लीजिएगा, ठीक। व्याख्या में क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत गद्यांश में लेखक कहना है कि गुफा की <clears throat> भीतरी दीवारों को छत कोई विधिवत रगड़ रगड़ कर चिकना बना लिया गया। उसके बाद उस चिकनी पृष्ठभूमि पर चित्रकारों ने के द्वारा अनेक अनेक चित्र बना दिए गए, जिनके देखकर ऐसा लगता है कि मानो चित्र को कई एक दुनिया निर्मित कर दी गई। पहाड़, उसके बाद देखिए यहाँ पर पूछा गया था कि पहाड़ों को काटकर जीवंत कैसे बनाया गया, तो इसमें बताएंगे कि पहाड़ों को काटकर भवन का रूप दे दिया गया, दीवारों और छतों को खंभों को चिकने कर उन पर सजीव चित्र बनाए गए।
निर्मित किए गए चित्रों में रंग भरा गया, इस प्रकार पहाड़ों को जीवंत बना दिया गया, ठीक है ना। तो ये आपका पूरे के पूरे कितने आठ जो है आपके गद्यांश अच्छे से हमने बता दिया। और इसका पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगा, पीडीएफ इसका मेरे व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां पर जाकर ज्वाइन कर लीजिएगा और पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।